क्या प्रधान मंत्रे विपक्ष से डर गए हैं? जवाब है हाँ ठिक चुनाव से दो महिने पहले ही विपक्ष के बैंक अकाउंट्स फ्रीज कर दिये जाते हैं और वहीं दूसरी और मोधी सरकार्न अपनी नीती से इलेक्टोरल बॉंड्स के जरिये चंदा लो धंदा दो से अपना खजाना भर लिया है बैंक अकाउंट्स फ्रीज होने की वज़य से ही कॉंग्रिस ना तो अपने उमीदवारों को चुनाव के लिए पैसा दे सकती है और ना ही विज्यापन दे सकती है ये पूरा 14 लाक रुपै का मामला है लेकिन कॉंग्रिस पर 200 करोड रुपै का जुर्माना लगा दिया गया है ये साजिश सर्फ कॉंग्रिस के खिलाफ नहीं बलकि देश के लोगतंत्र के खिलाफ है साजिश है जिसकी सररचना हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री कर रहे हैं लोगतंत्र की मजबूती के लिए चुनाव अनिबार होता है साथी ये भी आवशक है कि सभी राजरतिक दलों को एक समान अपसर मिले ये नहीं कि जो सत्ता में है उसका देश के संसाधनों पर पूरी तरह से कबजा हो और देश की संस्थाओं पर पूरे तरीके से उनका नियंत्रण हो सुप्रीम कोट ने जिस चुनावी चंदे की स्कीम को अव्यद वा असंविधानिक कहा स्कीम के तहट बीजेपी ने हजारो करोड रुपए अपने बैंक खातों में भर लिये वहीं दूसरी तरफ मुख्य विपक्षी दल्प कॉंग्रिस का बैंक खाताव फ्रीज कर दिया जिससे कॉंग्रिस पैसों के अभाव में बरावरी के साथ चुनाव ना लड़ पाए ये मोदी सरकार द्वारा रचा गया एक खतरनाक शडियंत है जो लोककंच को खतम करने का बीजेपी का एक प्रयास है